आपसे आप सभी का स्वागत करता हूं आप सबके अपने channel day to day learning पर। दोस्तों आज हम लेकर के आए हैं mts 2023 के लिए gk gs का मॉक टेस्ट, जो कि दोस्तों बिल्कुल आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिजाइन किया गया है। दोस्तों ये जो मॉक टेस्ट है डिक्टो आपके एग्जाम के तरफ ही रहेगा और दोस्तों इस मॉक टेस्ट को ला करके आप अपने एग्जाम में नंबर को बूस्ट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के हम अपने इस बेहतरीन सेशन का शुरुआत करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक कर्नाटक राज्य में स्थित है? Option number A Gol Gumbaz, B Char Minar, C Qutub Minar या डी बड़ा झमाबाड़ा। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि गोल गुम्बज। नेक्स्ट प्रश्न दोस्तों हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा देश आईसीसी का सहयोगी सदस्य है? ऑप्शन में A Nepal, B Bangladesh, C Pakistan या डी अफगानिस्तान। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि नेपाल। नेक्स्ट प्रश्न दोस्तों हमारा, नंदा देवी मेला प्रत्येक वर्ष डैश के महीने में कुमाएं कुमाऊं क्षेत्र में आयोजित किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए मई, बी फरवरी, सी सितंबर या डी दिसंबर। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? इसका एग्जैक्ट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि सितंबर। दोस्तों नंदा देवी मेला प्रत्येक वर्ष सितंबर के महीने में कुमाऊं क्षेत्र में आयोजित किया जाता है। अगला प्रश्न है, कथन को पूरा करें, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का उपयोग डैश किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए बोरेक्स के निर्माण में, बी सोडा एसिड अम्ल अग्निशामक यंत्रों में, ऑप्शन नंबर सी घरेलू प्रयोजन के लिए एक सफाई एजेंट के रूप में, ऑप्शन नंबर सी पानी की स्थायी कठोरता को दूर करने के लिए। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर होगा होगा हमारा सोडा एसिड एसिड अम्ल अग्निशामक यंत्रों में, यानी कि ऑप्शन में बी जो है बिल्कुल सही जवाब होगा इसका। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा, रमेश सिप्पी को फिल्म फेयर अवार्ड 2020 में निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार प्रदान किया गया? ऑप्शन में ए सर्वश्रेष्ठ निर्देशक, बी सिनेमा में उत्कृष्टता, C life time achievement award, D सर्वश्रेष्ठ मूल कहानी। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर होगा होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा, 1526 में डैश ने पानीपत में इब्राहिम लोदी को हराया और दिल्ली और आगरा पर कब्जा कर लिया। ऑप्शन में ए मीरा मीरान शाह, बी बाबर, सी चंदेल खान या डी तैमूर। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि बाबर होगा। दोस्तों 1526 में पानीपत की पहली लड़ाई बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुई थी। पानीपत की दूसरी लड़ाई 1556 ईस्वी में अकबर और हुमायूं के हुमायूं के बीच में हुई थी। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य नहीं है? ऑप्शन नंबर ए, हथियारों को कीचड़ और पानी से खेलना बहुत पसंद है, सॉरी हाथियों को कीचड़ और पानी से खेलना बहुत पसंद है। ऑप्शन नंबर बी, हाथी अपनी पूंछ का इस्तेमाल खुद को ठंडा करने के लिए करते हैं। ऑप्शन नंबर सी, हाथी दिन में सिर्फ दो से चार घंटे ही सोते हैं। Option number C, option number D, एक वयस्क हाथी एक दिन में सौ किलोग्राम से अधिक पत्तियों और टहनियों को खा सकता है। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर है होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी हाथी अपनी पूंछ का इस्तेमाल खुद को ठंडा रखने के लिए करते हैं। दोस्तों हाथी जो होती है उनका पूंछ बहुत ही छोटा होता है और वो अपने पूंछ से खुद को ठंडा नहीं रख सकते, इसलिए ऑप्शन नंबर जो बी है वो बिल्कुल सत्य नहीं है। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा, जुलाई दो हज़ार बीस में Styrian Grand Prix formula racing champion किसने जीता? ऑप्शन में A Lewis Hamilton, B Valtteri Bottas, C Max Max West Verstappen या डी सेब सेबस्टियन वेटल। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों जुलाई 2020 में स्टार्टअप का जो खिताब था उसको जीता था लुई हैमिल्टन ने। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा, एक चिकित्सा एक चिकित्सीय तापमापक तापमान को डैश तक सूचना प्राप्त कर सकता है प्राप्त करता है। ऑप्शन में ए जो है पैंतीस डिग्री सेल्सियस से बयालीस डिग्री सेल्सियस तक, ऑप्शन नंबर बी है बत्तीस डिग्री सेल्सियस से अड़तीस डिग्री सेल्सियस तक, ऑप्शन नंबर सी है अड़तीस डिग्री सेल्सियस से अड़तालीस डिग्री सेल्सियस तक, ऑप्शन नंबर डी है पच्चीस डिग्री से बत्तीस डिग्री तक। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि पैंतीस डिग्री सेल्सियस से लेकर बयालीस डिग्री सेल्सियस तक का बीच का जो डॉक्टरी थर्मामीटर होता है वो यूजेबल होता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, नमामि गंगे कार्यक्रम को भारत सरकार द्वारा डैश वर्षों में अनुमोदित किया गया, दो हज़ार उन्नीस में, दो हज़ार पंद्रह में, दो हज़ार चौदह में या दो हज़ार अट्ठारह में। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर होगा होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि दो हज़ार चौदह। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा, दसई डैश का डैश का सबसे लंबा और सबसे महत्वपूर्ण त्यौहार है। ऑप्शन में A Sri Lanka, B Nepal, C Bhutan या डी म्यांमार। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर हमारा ऑप्शन में बी होगा, यानी कि नेपाल। दोस्तों दसई जो है वो नेपाल का सर्वश्रेष्ठ त्यौहार है। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा, जब सूखे किशमिश को सांद्र नमक के घोल में रखा जाता है तो वे डैश हो जाते हैं। तो दोस्तों पहले सिकुड़ते हैं फिर फूल जाते हैं। दोस्तों ऑप्शन में बी है सिकुड़ जाते हैं, ऑप्शन नंबर सी है प्रफुल्लित हो जाते हैं, या ऑप्शन नंबर डी है एक ही आकार में रहता है। दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि सिकुड़ जाते हैं होगा। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा, भारतीय संसद ने डैश में नागरिकता विधेयक पारित किया? ऑप्शन में ए 2015, बी 2019, सी 2017 या डी 2016। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों जो इसका एग्जैक्ट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि 2019। अगला प्रश्न दोस्तों हमारे निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? ऑप्शन नंबर ए सरकार वित्त नीति से संबंधित है। ऑप्शन नंबर बी वित्तीय नीति अर्थव्यवस्था में धन की आपूर्ति और ब्याज दर से संबंधित है। ऑप्शन नंबर सी वित्तीय नीति में कर नीति, व्यय नीति, निवेश या विनिवेश रणनीतियाँ और ऋण ऋण या अधि अधिशेष प्रबंध शामिल हैं। या ऑप्शन नंबर डी है दोस्तों वित्तीय नीति देश की सामान्य आर्थिक नीति रणनीति से जुड़ी होती हैं। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर होगा होगा हमारा ऑप्शन में बी यानी कि वित्तीय नीति अर्थव्यवस्था में धन की आपूर्ति और ब्याज दर से संबंधित है। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा निम्नलिखित में से कौन सी नदी नेपाल हिमालय में नहीं नेपाल हिमालय में नहीं निकलती हैं? ऑप्शन में ए नर्मदा, बी गंडक, सी घाघरा या डी कोसी। दोस्तों कोसी गंडक ये तो कंफर्म है कि नेपाल से ही निकलती हैं। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा जो दोस्तों घाघरा है ये भी हिमालय क्षेत्र से ही निकलती है, लेकिन दोस्तों नर्मदा नर्मदा वहाँ से नहीं निकलती है। तो इसका एग्जैक्ट आंसर हमारा ऑप्शन में ए यानी कि नर्मदा हो जाएगा। अकबर के साम्राज्य में साम्राज्य में सैन्य कमांडर को डैश कहा जाता था, दीवान कहा जाता था या बख्शी कहा जाता था या फौजीदार कहा जाता कहा जाता था या कोतवाल कहा जाता था। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर होगा होगा हमारा फौजीदार यानी कि ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा, दांतों की सड़न डैश के कारण होती है, जीवाणु के कारण, कवक के कारण, प्रोटोजोआ के कारण या विषाणु के कारण। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर होगा होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि जीवाणु के कारण। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा, the tales of Beedle the Bard पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शन में A J K Rowling, B Lewis Carroll, C E B Whites या डी रोआल्ड ढाल। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर होगा होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि जे के रोलिंग। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा, पठारों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? ऑप्शन में ए दक्कन का पठार भारत के सबसे पुराने पठारों में से एक है। ऑप्शन में बी पठार एक ऊंची समतल भूमि है। ऑप्शन में सी पठार खनिज भंडार से समृद्ध हैं। ऑप्शन में डी मारवाड़ का पठार विश्व का सबसे ऊंचा पठार है। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों जो इसका एग्जैक्ट आंसर है वो होगा हमारा मारवाड़ का पठार जो है विश्व का सबसे ऊंचा पठार है। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा, मुर्शिद कुली खान डैश के नवाब थे। ऑप्शन में ए अवध, बी हैदराबाद, सी लखनऊ या डी बंगाल। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर होगा होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि बंगाल। नेक्स्ट प्रश्न दोस्तों हमारा, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना किस वर्ष हुई थी? ऑप्शन में ए 1935, बी उन्नीस सी 1932 या डी 1942। तो दोस्तों भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई की स्थापना जो है 1935 में हुई थी। तो दोस्तों इसी के साथ हमारा जो अंतिम प्रश्न था वो समाप्त होता है दोस्तों। तो I hope कि वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा दोस्तों। प्लीज़ अगर वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों। और इसके अलावा दोस्तों हम तो संडे को लेकर के आ रहे हैं 1000 प्रीवियस ईयर mts के क्वेश्चंस का, जिससे कि बाहर आप लोगों को एक भी क्वेश्चंस एग्जाम में देखने को नहीं मिलेगी। तो दोस्तों प्लीज़ उस क्वेश्चंस को देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।